Hello everyone, welcome to the new world with IITian thinking. आज हम सीखने वाले हैं anti gauche partially eclipse fully eclipse से रिलेटेड stability order जो पूछता है ना वो सीखेंगे, potential energy के बारे में सीखेंगे। और इस वीडियो के थ्रू ना हम जो वाले exception वाले क्वेश्चन है ना सारे वैरायटी लेंगे। तो इस वीडियो के थ्रू ना आपके जो भी Conformer से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं stability के सारे हो जाने वाले हैं। तो इस वीडियो में ऐसा नहीं है कि आपको इस वीडियो को देख लो और जाके तीसरे क्वेश्चन में फंस जाओ, ठीक है ना, ऐसा नहीं है। मैंने कोशिश किया है कि ऑलमोस्ट सारे वैरायटी के क्वेश्चन हो जाए ये exception को इंक्लूड करके, ठीक है। तो इस वीडियो के बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, आप सारे पीवाईक्यू कर लोगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम कहानी, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं ना दोस्तों कि anti क्या होता है, gauch क्या होता है, पार्शियली Eclipsed क्या होता है, फुली Eclipsed क्या होता है। तो देखो anti मतलब होता है ना जब हमारे एल्काइल ग्रुप ना, देखो एल्काइल ग्रुप ये अपोजिट साइड में हो, बिल्कुल 180 डिग्री पे, देखो दिख रहा है ये और ये 180 पे, ये और ये आपस में 180 पे, ये और ये 180 पे, तो ऐसे दूर दूर ग्रुप होते हैं ना, तो उसको हम बोलते हैं anti. और इसी का नाम फुली स्टैगर्ड भी होता है, ठीक है, स्टैगर्ड बोलते हैं या फुली स्टैगर्ड बोलते हैं, ठीक है, जब सारे जो एलिमेंट एटम है ना वो 180 पे है, ठीक है। अब देखो gauch क्या होता है, gauch में देखो ये जो दो होते हैं ना, बाकी तो 180 पे होते हैं, देखो दिख रहा है ना, ये जो दो होते हैं ना ग्रुप मेनली ये आपस में क्या होते हैं, पास में होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं gauch. अब कोई कहेगा सर ये ग्रुप, धैर्य रखिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, सारे सब चीज बताएंगे। देखिए gauch मतलब ये दोनों पास में रहे। अब देखो पार्शियली Eclipsed मतलब क्या होता है पता है, देखो पार्शियली Eclipsed मतलब होता है कि ये पहले फुली Eclipse समझते हैं फिर पार्शियली Eclipsed समझने में आपको आसानी होगी। देखिए फुली Eclipsed मतलब एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के बिल्कुल पीछे हो, देखो एकदम पैरेलल, देख रहे हो, पैरेलल एकदम पीछे, आगे पीछे, ठीक है। और पार्शियली Eclipsed मतलब देखो दो तो पैरेलल होते हैं, ये और ये देखो बिल्कुल पैरेलल है, मान लो ये और ये, ये बिल्कुल ऐसे पैरेलल है, दिख रहा है, ये और ये, एक वाला ये जो होता है ना थोड़ा सा दूरी पे होता है, थोड़ा सा डिस्टेंस ऐसे बहक गया यहाँ पे, ठीक है। तो इसको कहते हैं पार्शियली Eclipsed, इसे कहते हैं फुली Eclipsed, ठीक है। अब देखो जो stability का ऑर्डर होता है ना दोस्तों वो यही होता है। अगर नॉर्मल पूछता है, अब, अब मैं, अब असली कहानी अब आएगा, ठीक है, ध्यान देना। नॉर्मल केस में stability आपको जनरल केस देता है तो यही stability का ऑर्डर होता है। सबसे पहले anti, gauch, partially eclipse, फिर फुली Eclipsed. अब देखो ट्विस्ट क्या होता है, ये ग्रुप जो यहाँ पे मिथाइल लगे हैं ना एल्काइल, ये कौन कौन से हो सकते हैं वो मैं लिख देता हूँ। आर या एन एच थ्री प्लस हो सकता है या एन आर थ्री प्लस हो सकता है, ठीक है, ध्यान देना, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तभी ये stability का ऑर्डर लगाना, ठीक है। अगर ग्रुप हमारे यहाँ जो मिथाइल है ना ये सब होते हैं तब ये वाला ऑर्डर लगाना, ठीक है, नॉर्मल। अब आते हैं exception वाले केस में, ठीक है, ये तो नॉर्मल हो गया, ठीक है। अब देना, अब ध्यान देना, अब आते हैं exception वाले केस में।
अगर मान लो अब आपसे ये पूछता है इसमें स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताइए, तो अगर आपके पास एलिमेंट ये जो यहाँ पे आते हैं ना, ये वाले दिख रहे हैं ना, ये अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव वाले हैं जैसे फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ठीक है, और हम अच्छे से लिखें एन एच टू करके देगा आपको, ओ एच करके देगा, फ्लोरीन करके देगा, सी डबल ओ एच करके देगा, ठीक है। तो अगर ये वाले आते हैं एटम, तो ध्यान देना हमारा जो गॉच होता है ना वो मोर स्टेबल हो जाता है। क्या हो जाता है? गॉच मोर स्टेबल हो जाता है भाई, ठीक है। अब ध्यान देना गॉच मोर स्टेबल हो गया anti से, ठीक है। अब देखो इसमें आप कहते कि सर ये ये तो आपस में स्टेरिक क्रिएट करेंगे तो ये वाला कम स्टेबल हो जाएगा, लेकिन ये दोस्तों हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेते हैं। ऐसा क्यों होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये करते हैं, क्यों होता है? ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण कभी ये ग्रुप दिखते हैं तो हमारा गॉच को ज़्यादा स्टेबल बना देना, तो इसमें ये वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, भले ये दूर दूर है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो अब देखो दूसरा क्वेश्चन करते हैं। अब जैसे ये क्वेश्चन है, अगर आपसे पूछता है कि नॉर्मली बताइए इसकी स्टेबिलिटी नॉर्मली केस में बताइए तो क्या हो जाएगा, तो नॉर्मली तो आप कहोगे भाई ये तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला है सी डबल ओ एच, देखो मैंने ये लिखा है ना, इसमें आता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाले में, तो भाई गॉच वाला ज़्यादा स्टेबल होगा। पहला क्वेश्चन सॉल्व। अब पूछता है एट हाई पीएच, क्या पूछता है दोस्तों? एट हाई पीएच बताइए इसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, तो हाई पीएच भी दोस्तों anti वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, याद रखना। ये जो गॉच स्टेबल होता है ना दोस्तों, गॉच स्टेबल होता है ना, ये लो पीएच पे होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये देखो ये क्या होता है लो पीएच पे, याद रख लेना, ये कार्बोक्सिलिक एसिड वाले लो पीएच पे गॉच होता है, ठीक है ना। अब देखो लो पीएच पे हो जाएगा, अगर पूछ लेता है हाई पीएच पे बताइए कौन सा स्टेबल होगा, हाई पीएच पे कौन स्टेबल होगा, तो हाई पीएच पे जस्ट उल्टा कर देना, अगर ये है ए बी है तो जस्ट उल्टा कर देना, A is more stable than B high pH पे, और लो पीएच पे यही वाला केस चलता है, ठीक है, लो पीएच पे नॉर्मल वाला गॉच, ठीक है ना, अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाले आते हैं तो, ठीक है, याद रहेगा। अब देखो दोस्तों, जैसे मान लो हम एन एच टू वाला केस लेते हैं, ये यहीं पे एक एन एच टू वाला केस ले लेते हैं। देखो एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया होगा, हम दूसरा आपको दिखाते हैं। देखो जैसे यहाँ पे फ्लोरीन फ्लोरीन है, पहले नॉर्मल केस लेते हैं, ठीक है, ये तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला आ गया भाई, अभी तो लिखा था ये, देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला फ्लोरीन, तो फ्लोरीन में गॉच इज मोर स्टेबल, तो मतलब A is more stable than B, gauche वाला है ना, पास पास पास, ठीक है। अब ध्यान देना, अब इसमें अगर पूछता है तो इसमें कौन आप stability order क्या बताओगे भाई, जल्दी से बताओ, इसमें जल्दी से बताओ। देखो यहाँ पे ये फ्लोरीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा तो gauche is more stable than ये नॉर्मल, नॉर्मल केस चल रहा है, ठीक है ना। अब ध्यान देना, अब यहाँ पे अगर आ जाता है इस पे, ठीक है, यहाँ पे, तो यहाँ पे आप क्या बताओगे, यहाँ पे आप बताओगे दोस्तों, याद रखना। अब आप कहोगे सर यहाँ पे ये तो लोन पेयर और ये सी एच थ्री आपस में रिपल्सन क्रिएट करेंगे, ठीक है। और ये एल्काइल वाला ग्रुप है, तो एल्काइल वाले में सर anti वाला ज़्यादा स्टेबल होता है, तो कहोगे सर ये दूर हैं तो anti वाला ज़्यादा स्टेबल, मतलब B is more stable than A कर दोगे। लेकिन दोस्तों याद रख लेना, लोन पेयर का ना ये इस केस में लोन पेयर का स्टेरिक रिपल्सन काउंट ही नहीं होता। तो देखो यहाँ पे सी एच थ्री ना ये दोनों के साथ स्टेरिक क्रिएट कर रहा है, और यहाँ का सी एच थ्री केवल एक एच के साथ स्टेरिक कर रहा है, लोन पेयर के साथ स्टेरिक तो करता ही नहीं है। तो कौन ज़्यादा स्टेबल हुआ दोस्तों, A is more stable than B. बात समझ में आ गई दोस्तों आपको, बात समझ में आई कि नहीं आई? अब ध्यान देना, अब अगर आपको मान लो एन एच टू का केस आता है, हाई पी एच और लो पी एच वाले में एक केस और हम आपको समझाना चाहते हैं। देखो अगर मान लो एन एच टू है जैसे, ठीक है, ये एन एच टू है ना, तो एन एच टू वाले में एन एच टू, इसमें मैंने क्या बोला, गाच, गॉच कब स्टेबल होता है, जब लो पीएच हो तो normally low pH, carboxylic acid वाले में लो पीएच हो तो gauch is more stable होता है, ठीक है, नॉर्मली। अब देखो एन एच टू वाले में ना हाई पीएच होता है तब gauch is more stable होता है, हाई पीएच पे gauch is more stable, gauch more stable anti, ठीक है, हाई पीएच पे। अब ऐसा क्यों होता है, देखो एन एच टू क्या होता है, एक बेसिक ग्रुप होता है, अगर इसे एच प्लस लेगा, जैसे ये लोन पेयर देगा, लोन पेयर देगा तो ये एन एच थ्री प्लस हो जाएगा, एन एच थ्री प्लस हो जाएगा तब तो ये कौन सा वाला केस हो गया, ये वाला केस हो गया। और ये वाले केस में देखो anti is more stable than gauche होता है, तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको सोचना है, जो बेसिक ग्रुप होता है ना वहाँ पे हाई पीएच देखना, ठीक है ना, एन एच टू, क्योंकि वो जब लोन पेयर अटैक कर देगा ना तो ऐसे बन जाएंगे, ऐसे बन जाएंगे, तो ये वाला केस लगेगा, ठीक है दोस्तों। और अगर कुछ आपको डाउट होता है तो अब देखो सारे क्वेश्चन हो गए, मैंने स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन लिए थे सारे क्वेश्चन बता दिए। देखो इसमें ये वाला मोर स्टेबल हो गया ना, बता ही दिया, फ्लोरीन वाला fluorine, gauche is more stable. अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें लोन पेयर का स्टेरिक काउंट ही नहीं होता, तो हमेशा याद रखना है हाइड्रोजन ये इसके साथ रिपल्सन करेगा तो ये वाला मोर स्टेबल हो गया, ठीक है ना। यहाँ पे ये हमने बता दिया हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये, ये वाला हमने बता दिया कौन सा वाला, ये ज़्यादा स्टेबल होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला है ना, C double O H, C double O H, ठीक है ना, गॉच वाला। अब लेकिन ये कब होता है गॉच वाला, मैंने बोला कि जब हमारा लो पीएच होता है, ठीक है, लो पीएच पे होता है। और ये जेईई मेंस का क्वेश्चन तो हमने करा दिया, यहाँ पे ओ एच कर लो, और चाहे तो जो जेईई मेंस का क्वेश्चन था यहाँ पे सी एच थ्री था तो हमने करा ही दिया है, ठीक है। अब देखो अगर कुछ डाउट होता है तो, अ, कमेंट सेक्शन में आप पूछ लेना। बाकी मैं दोस्तों आपको बता दूं, मैंने, अ, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म का बेहतरीन वीडियो बनाया है, छब्बीस मिनट की वीडियो में enantiomer, identical, diastereomer, meso, DL, threo, erythro nomenclature, calculation of optical isomerism, epimer, anomer, सारे बेहतरीन एग्जाम्पल के साथ बता दिए हैं। टू द पॉइंट चीजें डायरेक्ट आपके एग्जाम के सारे क्वेश्चन लग जाएंगे, बेहतरीन क्वेश्चन विथ प्रूफ, ठीक है। तो आप उसे भी देख लेना, आ, हमने वीडियो अपलोड कर दिया है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की, और ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है फुल। मैं जो भी बता, बताया हूँ वन टू जेड चीज़ें बताया हूँ, मेरी पूरी कोशिश यही रही है, क्योंकि मैं नहीं चाहता मैं, मैं जो फिर चीज़ें फेस किया हूँ वो स्टूडेंट फेस करे, ठीक है ना। तो आप उसे जरूर देखना दोस्तों। अगर कुछ डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.
दोस्तों पोटेंशियल एनर्जी बताना मैं भूल गया, तो देखो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी जो होता है ना इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्टेबिलिटी। तो जितना क्वेश्चन आपने किया ना, जिसमें stability order पहले निकाल लेना और जस्ट उसका उल्टा कर देना, तो स्टेबिलिटी पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा, ठीक है। मैंने बताया जैसे इसमें मान लो A is more stable than B था, तो पोटेंशियल एनर्जी का क्या ऑर्डर हो जाएगा, B is more than A, ठीक है ना। तो पोटेंशियल एनर्जी पूछ लेता है तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्टेबिलिटी होता है, तो वो भी आप याद रखना, ठीक है। Okay, thank you.